हेलो फ्रेंड्स, ये आप लड्डू देख रहे हैं और ये लड्डू बनाए हैं मैंने चौलाई से, चौलाई के लड्डू हैं और इन्हें बनाना बेहद आसान है। सो फ्रेंड्स, इन्हें आप व्रत में भी बना करके खा सकते हैं, आपका व्रत हो किसी का भी तो आप व्रत में बनाइए। तो फटाफट से रेसिपी शुरू करती है। मैंने गुड़ लिया है और गुड़ लिया है मैंने वन के जी, क्योंकि मेरी वन के जी चौलाई है, भुनी हुई है। मार्केट से भुनी हुई चौलाई मिल जाती है। गैस पर मैंने कढ़ाई में पानी रख दिया है। 200 ग्राम पानी में एक किलो घी सॉरी गुड़ ऐड कर दिया है और गुड़ को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। उबाल आ गया है। और इधर ये हमारी चौलाई है, ये भुनी हुई चौलाई है। मार्केट में बड़ी ही आसानी से मिल जाती है। अगर ना मिले तो आप घर पर भी इसे भून सकते हैं, बड़ी आसानी से भुन जाती है ये। चाशनी देखेंगे, चाशनी हमारी तिक हो गई है और इसमें जब ये एक तार की हो जाएगी तब हम इसके लड्डू बनाएंगे। तो चेक करेंगे इस तरीके से, एक बार हाथ से टच करके देखेंगे कि तार बना है या नहीं बना है। बी केयरफुल, क्योंकि गर्म बहुत है, तो ध्यान से चेक करें फ्रेंड्स। ये देखिए एक तार की चाशनी तैयार है हमारी। तो फटाफट से लड्डू बना लेते हैं। स्पेस देंगे चौलाई के बीच में और चाशनी डालेंगे। बड़ी ही आसानी से चाशनी बन जाती है, गुड़ बहुत जल्दी से मेल्ट हो जाता है। अच्छे से मिक्स करेंगे और ध्यान से मिक्स करना है क्योंकि हाथ ना जले आपका, बहुत गर्म होती है ये। तो धीरे धीरे पहले पड़छू से मिक्स करेंगे, फिर हाथों की हेल्प लेंगे, क्योंकि अच्छे से पूरे में मिक्स होनी चाहिए ताकि मीठा पूरे में हो सके। फ्रेंड्स, अगर आपको थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप सवा किलो गुड़ भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ एक किलो गुड़ लिया है। आप चाहे तो चीनी भी ले सकते हैं, गुड़ चीनी मिक्स करके भी ले सकते हैं। बड़ी ही आसानी से ये लड्डू बन जाते हैं और खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं, खास करके व्रत में। व्रत में आप महाशिवरात्रि के व्रत में इनको बना करके खाइए या नवरात्रि के व्रत में खाइए, जैसा भी आपको मंडे का व्रत है या अष्टमी का व्रत है, किसी भी व्रत में आप खा सकते हैं चौलाई के लड्डू। अच्छे से मिक्स करेंगे दोनों हाथों की हेल्प से ताकि मीठा अच्छे से मिल सके। और मिक्स करने के बाद एक कंटेनर में पानी लेंगे और पानी लगा लगा करके ताकि हाथ ना जले और लड्डू अच्छे से बन सके, तो हाथ गीला करेंगे और लड्डू बनाएंगे। ये देखिए कितने अच्छे से मिक्स किया है इसको। पानी ले लिया है यहाँ मैंने और पानी का हाथ लगा करके लड्डू बनाना शुरू कर दिया है। इसी तरीके से हमें सारे लड्डू बना करके तैयार करने हैं। फ्रेंड्स, मेरे लड्डू बन चुके हैं और बहुत ही अच्छे लड्डू बने हैं।
आप देख सकते हैं और खाने में बहुत अच्छे होते हैं। सबसे अच्छी बात तो ये है कि व्रत में सबसे अच्छी चीज़ है ये खाने के लिए। सो फ्रेंड्स, अगर आपका भी व्रत है और आपको चौलाई के लड्डू पसंद हैं तो आप भी बनाइए, खाइए और अपना एक्सपीरियंस मेरे चैनल पर कमेंट बॉक्स में मुझसे शेयर कीजिए। अगर इस रेसिपी से जुड़ा कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में है तो आप मुझसे मेरे चैनल पर कमेंट बॉक्स में मुझसे शेयर कर सकते हैं, उसका आंसर आपको ज़रूर मिलेगा। फ्रेंड्स, बस थोड़ा सा ध्यान रखना है आपको लड्डू बनाते वक्त कि आपकी चाशनी एक तार की होनी चाहिए और जितनी चौलाई आप ले रहे हैं उतना ही आपको मीठा लेना है, गुड़ लें या चीनी लें, जो भी आप ले रहे हैं मीठा उतना ही लेना है फ्रेंड्स। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा पसंद है तो दो सौ ढाई सौ ग्राम बढ़ा सकते हो, लेकिन कम नहीं होना चाहिए। अगर कम हुआ तो आपके लड्डू बन नहीं पाएंगे। सो फ्रेंड्स, एक बार फिर मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.